सुमो का फ्रेंड रिक्वेस्ट पाते ही टियान के जैसे होश उड़ जाते हैं। मतलब वो अब तक जिस बारे में बात कर रहे थे वही सच हो गया। टियान तो तभी उसका रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करने जाती है, पर मोमो कहती है लड़कों को थोड़ा इंतज़ार करवाना चाहिए। टियान को समझ में तो आता है ये बात, पर उससे रहा नहीं जाता और 30 सेकंड में वो एक्सेप्ट कर लेती है उसका फ्रेंड रिक्वेस्ट। मोमो हताश होके कहती है इतनी जल्दी एक्सेप्ट नहीं करना था उसे। टियान कहती है क्यों, इतना टाइम काफ़ी नहीं था क्या? सुमो के लिए टियान का फ्रेंड रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करना ही जैसे काफ़ी था, वो तो उससे बात भी नहीं कर रहा था। और इस तरफ ये दोनों परेशान हो रही थी उसका कोई मैसेज ना पाके। मिया कब से सुमो से बात किए जा रही थी, पर सुमो का सारा ध्यान तो फ़ोन में ही लगा हुआ था। मिया को अब सच में अपनी एग्जिस्टेंस पे शक होने लगी थी, इसीलिए वो बिना कुछ बात आगे बढ़ाए वहाँ से चली जाती है। सुमो कोई मैसेज नहीं कर रहा था तो टियान को बेचैनी होने लगी थी। वो मोमो से पूछती है अब तो वो वीचैट फ्रेंड है तो क्या वो पहले मैसेज करे? मोमो हाँ कहती है तो टियान सुमो को ये वाला स्टिकर भेजती है और इसका मतलब था क्या वो आज हैप्पी है। अब ये कैसा सवाल था? टियान को लग रहा था अगर इससे सुमो गलत समझे तो। मोमो कहती है वो ये मैसेज डिलीट कर दे, पर टियान कहती है अगर वो ये मैसेज डिलीट करेगी तो सुमो को लगेगा कि वो नर्वस थी। पर वह सुमो को तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा था इस सवाल से, मतलब वो खुश था इस सवाल से, तो वो हाँ कहता है। सुमो से ज़्यादा तो टियान हैप्पी लग रही थी सुमो का रिप्लाई पाके। उसके इस तरह से हाव भाव देख के मोमो को यहाँ पे रहना ठीक नहीं लग रहा था। टियान उसे रोकती है और उसकी मदद करने के लिए बोलती है, पर मोमो यहाँ पे एक पल के लिए भी नहीं रहना चाहती थी, क्योंकि उसे समझ में आ गया था कि टियान को अब उसकी कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। टियान को अब सच में किसी की भी ज़रूरत नहीं थी। वो एक एक मैसेज कर रही थी और ऐसे उछल रही थी मानो जैसे क्या कर दिया हो। ऐसे में सुमो उसे बाहर चल के बात करने के लिए बोलता है और ये सुन के तो टियान और भी ज़्यादा उछलने लगती है, पर वो अपनी एक्साइटमेंट सुमो को समझाना नहीं चाहती थी, इसलिए वो आवाज़ भारी करके पूछती है क्यों, उसे क्या चाहिए, क्या बताना चाहता है वो। पर सुमो उससे फिर से पूछता है उसे बाहर जाना है या नहीं। टियान तब सोचने लगती है उसे जाना चाहिए या फिर नहीं। अगर वो नहीं जाएगी तो ऐसा नहीं लगेगा कि वो ज़्यादा सोच रही थी। फिर वो ओके लिख के ही जल्दी से तैयार होने जाती है। जाते वक्त उसके मम्मी पापा पूछते हैं वो कहाँ जा रही है, तब टियान कहती है उसकी दोस्त की ब्रेकअप हो गई है तो वो उसे कंफर्ट करने जाना चाहती है। फिर तो वो भी उन्हें नहीं रोकते। टियान जब उनके रेगुलर मिलने की जगह पे पहुंचती है तब वहाँ पे सब अंधेरा दिखता है और सुमो उसे कहीं भी नज़र नहीं आता। तब वो सुमो को वॉइस मैसेज करने जाती है और अचानक से सामने की बिल्डिंग में लाइट जल उठती है और सुमो अंदर से बाहर आता है। दरअसल बहुत दिनों से यहाँ पे सुमो का स्टूडियो का काम चल रहा था और ये काफ़ी हद तक बन चुकी थी। ये स्टूडियो बाहर से जितना खूबसूरत लग रहा था, अंदर से उससे भी ज़्यादा खूबसूरत था। सुमो कहता है अब वो यहाँ पे आके उसके लिए आइसक्रीम बना सकती है। टियान उससे पूछती है क्या उसने उसकी डिज़ाइन देख ली थी या फिर ये उसने उसी के लिए बनाया है। तुम सबको तो पता ही है, टियान ने एक बार सुमो से शेयर की थी कि उसका सपना है पहाड़ पे घर बना के रहना। अब जब सुमो ने पहाड़ पे घर बना ही लिया था, इसीलिए टियान उससे ये सवाल करती है। सुमो को चुप रहते देख टियान भी अपने सवालों से ऑकवर्ड हो जाती है। बाद में सुमो के लिए आइसक्रीम बनाते बनाते टियान सोचती है ये घर बिल्कुल वैसा ही है जैसा उसने डिज़ाइन की थी, तो तो शायद सुमो ने ये घर उसी के लिए बनाया होगा और बोलने से शर्मा रहा होगा। आइसक्रीम बन जाने पे वो सुमो को देती है और आइसक्रीम खाते ही सुमो के चेहरे पे फिर से वैसी ही स्माइल खिल उठती है। ऐसे में बारिश गिरने लगती है तो टियान जल्दी से बारिश में भीगते हुए ही अपनी स्कूटी को यहाँ पे लाके खड़ा करती है। वो काफ़ी हद तक भीग चुकी थी तो सुमो उसके लिए टावल लेके आता है। सुमो उससे कहता है क्या वो पागल है, उसके हेल्थ से भी ज़्यादा क्या वो स्कूटी इम्पोर्टेंट है। पर टियान के दिल में तो तितलियाँ उड़ रही थी। बाद में उसे अपनी मॉम का कॉल आता है तो वो कहती है उसकी दोस्त बहुत रो रही है तो वो अभी घर नहीं जा पाएगी। अभी टियान को कोई काम नहीं था तो वो सुमो का वॉइस मैसेज सुनने लगती है, <laughs> पर वो स्पीकर में था तो सुमो को भी सुनाई देती है। फिर से एक ऑकवर्ड सिचुएशन, पर सुमो को तो ये बात अच्छी लगी थी। बाद में टियान साउंड थोड़ा कम करके सुमो का वॉइस मैसेज फिर से सुनने लगती है और ऐसे ही सुनते सुनते पता नहीं कब वो सो गई थी। सुमो जब देखता है तब उसके पास आके पहले तो उसके पैर हाथ ठीक जगह पे रखता है और फिर उस पे चादर ओढ़ देता है। टियान सोफे से नीचे गिर ना जाए इसीलिए सुमो एक किताब लेके उसी के पास बैठ के पढ़ने लगता है। सुबह जब टियान की नींद टूटती है तब बाहर वो सुमो को देख के पहले अपने आप को देख लेती है कि उसका ड्रेस वेस ठीक ठाक तो है ना। उसके बाद वो फिर से सुमो की तरफ देख के मुस्कुराने लगती है। फिर सुमो जब अंदर आने लगता है तब वो फिर से सोने की एक्टिंग करने लगती है और छुपके छुपके सुमो को देखने लगती है। पर सुमो को शायद समझ में आ गया था कि टियान उठ गई है, इसलिए वो कहता है अगर वो जाग गई हो तो वो उठ जाए। टियान तब एम्बेरस्ड हो जाती है। अगले सीन में हम देखते हैं सुमो अपना साइकिल रिपेयर कर रहा होता है और टियान भी जाने के लिए निकल रही थी और फिर सुमो के एक हेलमेट देते हुए कहती है एक पर्सन से भी ज़्यादा क्या उसका साइकिल इम्पोर्टेंट है। तब सुमो को उसके साथ ही जाना पड़ता है। रास्ते में टियान कितनी सारी बातें करती है पर सुमो उसका एक भी जवाब नहीं देता। टियान को लग रहा था सुमो के कान में हेडफोन होने की वजह से वो उसकी बात सुन नहीं पा रहा है। फिर वो निश्चिंत होके अकेले में ही बात करने लगती है। वो कहती है कल रात उन दोनों के बीच कुछ हुआ तो नहीं था। वो सोफे पे सो गई थी, इसीलिए शायद सुमो उसके पास नहीं जा पाया। अगर वो बेड पे सोती तो क्या सुमो उसके साथ बेड पे सोता? सुमो अचानक से ना कह उठता है। अब सोचो टियान की हालत कैसी हो सकती है। सिचुएशन को हल्का बनाने के लिए वो इधर उधर की बातें करने लगती है। घर पहुंच के भी वो अपने लिए एक एम्बेरसिंग सिचुएशन बना लेती है। वो सुमो को संभाल के घर जाने को बोलती है। सुमो जब अपने घर की तरफ देखने लगता है तब टियान को समझ में आता है ये उसने क्या कह दिया। सुमो थोड़ा हंस के उससे कहता है क्या उसे लगता है वो घर जाते वक्त गिर जाएगा। टियान तब जल्दी से उसे बाय कह के अंदर चली जाती है और सुमो को हंसी आने लगती है। अंदर आके टियान अपने पापा को सोते हुए देखती है तो उनके हाथों से तो वो बच जाती है, पर जब वो अपने कमरे में आती है छुप छुप के तब ऑलरेडी उसकी मॉम वहाँ बैठी होती है। उसकी मॉम जब उसे कल रात के बारे में पूछती है कि वो कल रात घर क्यों नहीं आई थी, तब वो भी अपनी माँ को मस्का लगाने बैठ जाती है। बाद में नहाते वक्त वो सुमो के बारे में सोच सोच के शर्माने लगती है। अगले सीन में हम देखते हैं टियान दुकान जाते वक्त सुमो के घर की तरफ देख रही होती है। उसकी मॉम ऊपर से उसे बोलती है कि वो कब जाने वाली है, तब वो जल्दी से वहाँ से चली जाती है। इसका नाम हुइजी है। ये मन ही मन सुमो को लाइक करती है। सुमो को आइसक्रीम खाने से काफ़ी हेल्प मिलता था तो ये भी आइसक्रीम ट्राई करना चाहती थी। वहाँ इनकी दोस्त की प्रपोजल की तैयारी बड़े ज़ोर शोर से चल रही थी। बाद में टियान जब लीडी के हाथों में बैंडेज देखती है तब परेशान हो जाती है। वो फिर से उस बैंडेज को अच्छे से लगाती है और अपने क्लिप से उसको ठीक से बांध देती है। उसके बाद वो सबको जल्दी जल्दी काम ख़त्म कर लेने के लिए बोलती है। उसके जाने के बारे में सुन के लीडी उदास हो पड़ता है और उससे पूछता है उसे अभी कहाँ जाना है। अब ये तो हमें पता था कि टियान को सुमो के लिए आइसक्रीम बनाने जाना था। टियान इस सवाल को इग्नोर करने के लिए बात को घुमा देती है और किसी और बात को लेके बैठती है। वहाँ ये सब उस घमंडी बंदे के कंपनी के साथ कॉन्ट्रैक्ट तो तोड़ दिया था, पर इससे उनको बहुत ज़्यादा लॉस हो गई थी। इस लॉस से उभरने के लिए इन्हें कुछ दूसरा रास्ता भी चाहिए था। तो हुइजी इनसे एक बंदे की बात करती है जो शायद इनकी मदद कर सकता था। सुमो भी उस बंदे के बारे में काफ़ी कुछ सुना था और वो उनके साथ इमीडिएटली मिलने जाना चाहता था। वांग भी उसके साथ जाने की बात करता है। अब क्योंकि सुमो को हुइजी के बताए हुए बंदे से मिलने जाना था तो वो आज घर पे नहीं रहने वाला था, इसीलिए वो टियान को मैसेज करके कह देता है उसे आने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ टियान का काम भी ख़त्म हो चुका था और वो जाने ही वाली थी, पर ऐसे में सुमो का मैसेज पाके वो उदास हो जाती है। वहाँ वांग सुमो से बार बार पूछने लगता है क्या वो प्यार में है, क्योंकि आजकल वो बहुत हैप्पी हैप्पी सा लगता है। वहाँ लगभग पार्टी की सारी तैयारी हो चुकी थी सिवाय एक को छोड़ के। वहाँ पे उन्हें कैमरा लगाना था, पर सिक्योरिटी की परमिशन के बिना वो वहाँ पे कैमरा नहीं लगा पाते। पर टियान के रहते उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली थी। टियान सिक्योरिटी स्टाफ के लिए इतनी सारी मिठाई लेके आती है और उनसे परमिशन मांगती है। वो मना तो नहीं करते हैं, पर उनके पास इससे भी ज़्यादा अच्छा आइडिया था। वो कहते हैं वो सीसीटीवी कैमरा से सारे फुटेज ले लेंगे और फिर कॉपी पेस्ट करके उन्हें दे देंगे। इससे उन्हें ज़्यादा क्लियर क्वालिटी मिलेगी। टियान को भी ये वाला आइडिया ज़्यादा पसंद आता है। बाद में टियान बाहर आके सबको कहती है, सारी प्रॉब्लम की सोल्यूशन हो गई। अब बारी थी सबके छुप जाने की। वहाँ ये तो शो देखने के लिए बैठ गए थे। ऐसे में इनके पास सुमो और वांग आता है। उन्हें जिससे मिलना था उनका एड्रेस भी यही था, पर इनसे पूछने पे वो कहते हैं उन्हें कुछ नहीं पता। वांग उनसे अंदर जाने की परमिशन लेता है तो वो कहते हैं उन्हें जो करना है, जहाँ जाना है जाए, उन्हें बस परेशान ना करे। उनके इस तरह से बिहेव करने से वांग उनके खिलाफ कंप्लेन करने की बात करता है तो वो कहते हैं कंप्लेन बॉक्स बाहर है, जो करना है वो कर सकता है। उनके जाने के बाद ये कहते हैं हाँ हाँ जाए जाए, ढूंढे उन्हें सिली बॉय। इनके बातों से तो ये लग रहा था वो दोनों यहाँ पे जिसे ढूंढने आए थे ये वही थे। ये दोनों जब अंदर आते हैं तब इन्हें वहाँ कोई भी नहीं दिखता, पूरा जगह एकदम खाली था।